कि भारती जनतापाटी को व्यापक जन समर्थन प्राप्त नहीं है, काउ बेल्ट, I don't know where, where, ये, ये, काउ बेल्ट है, काउ बेल्ट का समर्थने, काउ बेल्ट जिसे खाजाता है, उस इस तरह से सदर्ण में उल्लखित करना और इसável जाएं हायें। हर्याना में, हम हर्याना जीटे हैं, हमने करनाटक में समर्थन प्राप्त किया हैं। और यह ठीक है कि केरन में, warm Amazon, Primilaドoupe में, हम उतने शक्तिशाली नहीं है घर हमारा संगठन है है टरभर करें से फ़ोड़ा कम वूट मिला हूं ऐगा है अगर आप बात करते हैं तो फिर दस पर सेंट प्र झाल की बात करिए ऩर दी साने टेश्क वोड़ कि एक इमें प्रेय इस सदन में एक एक घजब्ठी की पार्टिया एक एक तोन से हमें हटाने का प्रयास कर रहे हैं उन्हें प्रयास करने का पूरा धिकार है मगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टी एकला चलो रहे और चलो एकला अपने चुनाओ खेटर से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किस लिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार्ट भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत कि हम लोगों में गए हैं हमने संगर्ष किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पाच दी और आज हमें आज हमें अकारण कटकरे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज्यादा सीटे नहीं लिए हम मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत में लग चाहिए राश्टर पती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सपलता नहीं मिली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सजयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस पास को मत भूले मगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सजयोग देंगे या आपको आश्वासन देना चाहते मगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी, वो सरकार कैसी चलेगी, मैं नहीं जान साथ। लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है, शिडूल कास के टोटल मेंबर्स है 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजे पीजिटे ने गएगा। CTIM, CPIM के 5 मेंबरें, CPI 1 मेंबरें, Congress 15 मेंबरें, जनतादर 7 मेंबरें और सबसे जादे हमारे मेंबरें। सब्सक्राइब तोटल नंबर ओक्षीट इस फुर्टीवन बीजेपी 11 हमारा जनाधार नहीं हमें लोगों का व्यापक समर्चन प्राप्त नहीं हमें छोड़कर सक्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाऊ होगी मुभी तो उसके टिकने के लक्षन नहीं दिकाई देख पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवीत रेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाफ कर सकेगी ये प्रश्ण वाचत चिन्न है हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़ेगा और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले पहले चर्चा हुई कि कुछ शर्चे लगाई जा रहे हैं फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेट कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके बिला तो सदन नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नायाब के साथ है हम अपने देश के